आज dinner में बनाते हैं कुछ अलग। तो आज गर्मी की वजह से कुछ खाना बनाने का तो ना मेरा मन था और ना ही किसी का खाने का। तो मैं आज बना रही हूँ dinner में तंदूरी paneer रोल, जिसके लिए लिया है मैंने paneer और उसके इस तरह से मैंने पीसेस कट कर लिए हैं। और यहाँ पे मैरिनेशन के लिए मैंने लिया है एक टेबलस्पून बेसन का, उसमें डाला है थोड़ी सी लाल मिर्च, तंदूरी मसाला। अगर आपके पास तंदूरी मसाला ना हो तो आप मीट मस, मीट मसाला या चिकन मसाले का भी यूज़ कर सकते हैं। और डाला है मैंने इसमें नमक, थोड़ी सी काली मिर्च डाली है और डाला है इसमें चाट मसाला। और लिया है यहाँ पे लहसुन और अदरक का को अच्छे से कूट कर, आप इसका पेस्ट भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर डाल रही हूँ मैं अब सरसों का तेल और इसे अच्छे से चलाकर मैंने इसमें ऐड किया था दही। दही के बाद मैंने इसमें डाली थी कश्मीरी लाल मिर्च और साथ में डाली थी कसूरी मेथी और एक नींबू इसमें मैंने निचोड़ लिया था बहुत अच्छे से। तो हमारा यह मैरिनेशन हो गया है तैयार। इसके अंदर अब मैं सारे paneer को अच्छे से कोट कर लूँगी। यहाँ पर मैंने गलती से बेसन थोड़ा सा और डाल दिया था, मुझे लग रहा था कम है पर मैंने डाला, वो मेरी गलती थी। आप एक टेबलस्पून ही डालिएगा। और यहाँ पर अच्छे से फिर मैंने paneer को बेसन के अंदर अच्छे से कोट कर दिया था और इसे छोड़ दिया था मैंने 10 मिनट के लिए साइड पर। हम लोग जिस घर में रहते हैं वो एक रेंटल हाउस है। यहाँ कबर्ड इतने ऊंचे ऊंचे बने हैं कि मेरा तो हाथ ही नहीं पहुँचता। पता नहीं ये घर जिसने बनवाया था वो औरत थी कि चुड़ैल, जो इसके हाथ इतने लंबे ऊंचे चले जाते थे। खैर छोड़िए, यहाँ पर मैंने जो थोड़ा बहुत गंदा हुआ था वो सफाई कर ली है, क्योंकि हर लेडी की तरह मुझे भी मुझे भी सफाई की बहुत आदत है। अब चलिए यहाँ पर हम जो चपाती बनानी है रोल के लिए उसको रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक छोटी कटोरी लिया था मैंने मैदा और एक थोड़ी बड़ी कटोरी में लिया था मैंने आटा। आप चाहे तो पूरा आटा यूज़ कर लीजिए या पूरा मैदा भी ले सकते हैं। और इसमें मैंने आधा चम्मच के करीब जो है नमक डाला है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका मैं नॉर्मल जैसे हम चपाती का आटा लगाते हैं बिल्कुल वैसा ही इसमें आटा लगा लेंगे। अब इसे भी ढककर रख देते हैं साइड पर। और यहाँ पर मैंने कुछ वेजीज ली हैं, जिसमें लिया है मैंने कैप्सिकम और साथ में अनियन लिया है और गाजर ली है। आपके पास और भी कोई सब्जी हो ब्रोकली वगैरह तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर गाजर को मैंने छील के कुछ इस तरह से इसके जूलियंस मैंने काट लिए थे और प्याज को भी पतला पतला लंबा लंबा काटा था और जो कैप्सिकम है उसके भी मैंने जूलियंस काट लिए थे। तो चलिए अब आटे की बना लेते हैं चपाती। तो मैं यहाँ लच्छा परांठा बनाऊंगी इसका पहले, लेकिन मैं अच्छे से आटे को एक बार और नीट कर लूँगी। एक बड़ी सी चपाती बनानी है, इसलिए मैंने एक बड़ा सा पेड़ा लिया था और, और इसे बेल कर पहले एक चपाती बनाई, फिर इसके बीच में थोड़ा सा ऑयल लगाकर बीच में से कुछ इस तरह से मैंने इसके कटिंग कर ली थी और इसका एक लच्छा परांठा बनाया था।
आपको जिस तरह से कंफर्टेबल हो, आप वैसा लच्छा पराठा बना लीजिएगा। चाहें तो आप सिंपल पराठा भी, गोल पराठा भी बना सकते हैं। बस थोड़ा सा बड़ा सा बनाइएगा ताकि paneer और जो वेजीज हम इसमें डाल रहे हैं, वो अच्छे से सब स्टफ़ हो जाएँ और इजीली खाया जाए। अब एक चपाती तो डाल दी थी मैंने गरम तवे पर सिकने के लिए। यहाँ मैं अब आपको दूसरी तरह से बताती हूँ किस तरह से आप लच्छा पराठा बना सकते हैं। कुछ इस तरह से जैसे हम बचपन में फ़ैन बनाया करते थे कागज़ का, कुछ इस तरह से ही मैंने चपाती के ऊपर पहले ऑयल लगाया, फिर इस तरह से फोल्ड किया आटे को और थोड़ा सा खींचकर इसको बड़ा कर लिया है और इस तरह से गोल गोल घुमाते हुए मैंने इसका पेड़ा बना लिया था। और यहाँ सारे पराठे मैंने कर लिए थे रेडी। अब लिया है मैंने एक नॉन स्टिक पैन, इसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है मैंने एक चम्मच के करीब। अब इसमें जितने भी मैंने paneer के पीसेस मैरिनेट करके रखे थे वो डाल दिए हैं तवे पर। इनको थोड़ा हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक हम सेक लेंगे। यहाँ पे paneer भी रेडी है और हमारे लच्छा पराठा भी। तो चलिए अब इसके ऊपर लगाया है मैंने तंदूरी मेयोनीज़। अगर आपके पास तंदूरी मेयोनीज़ ना हो तो आप जो सिंपल मेयोनीज़ आती है वो ही लगा सकते हैं। और अब इसके ऊपर एक मैं थोड़ा वाइट वाली मेयोनीज़ भी लगा रही हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा क्रीमी अच्छा लगता है। अगर आप चाहें तो कोई एक मेयोनीज़ ही लगा सकते हैं। अब मैंने इसके ऊपर लगाया थोड़ी सी टमाटो केचप, उसको भी अच्छे से कर दिया है इसके ऊपर स्प्रेड। अब रख देंगे यहाँ पर हम अपने paneer. paneer को छोटा छोटा मैंने थोड़ा सा टुकड़ों में काट लिया था। तो यहाँ paneer अब मैंने लगा लिया है। इसके ऊपर मैंने डाला है थोड़े से गाजर के जूलियंस, थोड़े से प्याज और जो शिमला मिर्च हमने जूलियंस में कट करके रखी थी वो भी। तो बहुत अच्छा कलरफुल भी हो जाता है। दूसरा, इस बहाने बच्चों के अंदर सब्जियाँ चली जाती हैं। अब इस पे डाल रही हूँ मैं बिल्कुल बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया। अगर आप ना खाना चाहें तो बिल्कुल आप स्किप कर दीजिएगा। और मैंने इसके ऊपर थोड़ी सी मेयोनीज़ और डाली है और इसको अब कर लेंगे हम रोल। सब्जियों को थोड़ा सा दबाते हुए अंदर की तरफ इस तरह से कर दीजिए इन्हें रोल। और अब हम इसको करेंगे पेपर में अच्छे से रोल, क्यों ताकि जब हम लोग खाएं तो जो सब्जियां हैं वो निकल के गिरे ना। आप इन्हें बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं या बच्चे पिकनिक पर जा रहे हैं तो उसमें भी दे सकते हैं, या अपने खुद के लिए भी। ऑफिस जाने में लेट हो रहा है, फटाफट से इस तरह का रोल बनाइए और कागज़ के अंदर रैप कीजिए और चलते चलते मेट्रो में या अपनी कैब में बैठकर आप इजीली इसे खा सकते हैं। तो लीजिए रेडी है हमारी यहाँ paneer tikka rolls. और आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे आगे बढ़ने में हेल्प कीजिए। And thank you so much guys for watching my videos.